स्वागत ही दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने MI4i या फिर इसी भी Redmi phone पे network जो आपका काम नहीं कर रहा है network का जो आपका problem आता है उसे आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपको ब रहा है या फिर आपका जो आपका network है वो बिल्कुल शोई नहीं कर रहा है तो यह सारे problem network का problem का आप कैसे solve कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही है साथी साथ दोस्तों चैनल को subscribe करके bell icon भी दबा देना और यह आप online पैसे कमाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन आप चेक आउट कर सकते हैं चलिए बिना देर की हुए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने mobile के settings पर जाना है उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको more पर जाना है more पर जाने के बाद में दोस्तों Redmi phone पर एक यह बहु mobile network पर आपको click करना है उसके बात में जो SIM पर आपको network नहीं मिल रहा है या फिर network का problem आ रहा है उस SIM को आप select कर लिजेगा और यहां पर दोस्तों आपको preferred network टाइप पर जाना है अभी आपको ध्यान रखना है कि यह आपका mobile वोल्टी है LTE है वोल्टी सपोट करता है तो आप अपको preferred वोल्टी करना है ठीक है जायर सी बात है वोल्टी सपोट करता है तो आपको यहां पर प्रिफर LTE शो करेगा यह करेगा ठीक है वरना यह दिया आपको यहां पर काम नहीं कर रहा है तो आप preferred 3G पर क्लिक करके भी आप network चेक कर सकते हो एक बार ठीक है उसके बाद मे यहाँ पे mobile network पे यह दिया हम चले जाते हैं तो automatically select the network आपको आपको रखना है, ठीक है? इसे आपको automatic रखना है, उसके बात में अभी हम चलते हैं network setting की और, यहाँ पे more पे आपको जाना है, settings पे आने के बाद में network setting reset पे आपको जाना है अभी दूस्तों यहां पर क्या होगा वाइफाई मोबाइल डाटा आपका यहां पर ब्लूटूट और यह सिम सारा आपका रिसेट हो जाएगा ठीक है अभी क्या होता है कि कभी गभी हमारा नेट्वर्क वगेरा में हम जो है छेडखानी कर लेते हैं यहां फिर गलती से शेटिंग वगेरा जो है छेडखानी हो जाता है इसी वज़े से हमारा नेट्वर्क को वगेरा काम नहीं करता है तो इसमें क्या कर सकते है आप complete अपना network का reset कर सकते है setting को ताकि company से जो settings आता है उसी में by default बेट जाए उसके लिए आपको सबसे नीचे reset setting पे click करना है और यहाँ पे आपको अपना password है तो भर देना है उसके बाद में next पे click करना है अभी दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते ह section तो आपको यहाँ पे simply okay click करना है ठीक है जैसे आप okay click करेंगे आपका network जो है वो completely reset हो जाएगा तो यह करने के बाद में दोस्तों आप अपना mobile के एक बार switch on से switch off करके switch on कर लीजेगा restart कर लीजेगा उसके बाद में आपका जितना भी network का problem है वो solve हो जाएगा ठीक है एक ब तो दूस्तों यह था सारा solutions यह दि इसके बाउजित भी आपका problem solve नहीं होता है तो कभी-कभी motherboard में या फिर sim slot में हमारे imbult motherboard में problem होने के वोज़ इसे भी होता है ठीक है तो यह था problem का solution उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आएगा थैंक्स वॉचिंग